Hello Guys, Welcome back to my video आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अमने कोप्यूटर पे WhatsApp app डाउनोड केसे कर सकते हो ठीक है बहुत ही एजी वेशे आप WhatsApp app डाउनोड के सकते हो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो लाइक शिरो सब्सक्राइब करते हैं तो अगर आप इस वीडियो को स्क्रिप पढ़ने के सब्सक्राइब करना क्योंकि यह बहुत इंफोर्मेटिव है इस वीडियो को स्टाट करते हैं तो एन तक बने रहिएगा तो सबसे पहले क्या करना है सबसे पहले अगर आप PC पे डाउलोड करना है तो आपको Google Chrome खुलना है Google Chrome नहीं होगा तो Microsoft Edge चलेगा Microsoft Edge नहीं होगा तो Firefox नहीं होगा तो Search पे भी चलेगा तो ठीक है तो अगली वीडियो में आपको बता रहा पिसली वीडियो में आपको बता रहा था कि आप आपके लिए Best Screen Recorder कॉन सा है तो चलिए अगर आपने वीडियो देखी नहीं है तो मैंने वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिये तो आप जोड़ी से देख लेना तो मैं अब भी आप Search में पे नीचे डाल सकते हो तो मैं फिलाल अभी Google Chrome खल देता हो तो हर PC या लैपटप में Google Chrome होता ही है औके हर PC लैपटप में Google Chrome होता ही है तो Google Chrome खल लेते हम Google Chrome खलने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा ऐसा इंटरफेस आने के बाद आपको Search में क्या डालना है Whatsapp Download ने रुक्ति कर देना है उसके सबस्क्राइब कर देना है कि इसने डालना के बार आपको उसके कुछ नहीं लगला है बात्सव डाउंड इन से लेखने लिकान देखिए इसा पेज खुलेगा तो आपको यहाँ पर फॉस्ट वहाँ दिख रहा है न है आपको हाइलेट करके बटाता हो यह देखिए यह फर्स्ट फर्स्ट डाउन्वर्व वाचसअप आपको लिंक पे क्लिक करना है अगर आप अगर आपको लिंक नहीं मिल रही तो मैं वह लिंक को नीचे भी डाल दूगा दिस्क्रूप्शन में है है कि यहां पर हम क्लिक करते दाउंड वाच्ब पर ऐसा कुछ इंटरफ्रेस को लेंगा तो यहां पर फोन्स पर भी आएफोन पर यहीं पर मैक और विंडोस पर आता है तो नीचे स्क्रोल डाउन करने के पड़ आपको यहाँ पर download for windows का option आएगा ठीक है download for windows